सो, सबसे पहले हम बात करेंगे बीएसई लिमिटेड के बारे में। अगर हम आज के दिन की बात करें तो दो सवा दो परसेंट की गिरावट, पर शुरुआत में ये गिरावट हमें लगभग तीन साढ़े तीन परसेंट तक भी देखने को मिला था। उसके बाद अच्छी बात है कि बॉटम लेवल से हमें थोड़े बहुत रिकवरी देखने को मिला, लेकिन फिर भी जो नेट नेट गिरावट है वो भी लगभग दो सवा दो परसेंट। बाकी पिछले एक मंथ की बात करें, रफली देखोगे तो पॉइंट हाफ परसेंट डाउन, और टॉप से देखोगे तो यही गिरावट आपको पंद्रह से लेके सोलह परसेंट गिरावट नजर आएगा। और ये जो स्टॉक बीच में इस प्रकार की नोज डाइव गिरा है तो उसके पीछे का रीजन भी आपको पता है कि सेबी हाल ही में अचानक से सेबी के साइड से एक ऐसी न्यूज निकल के आया जो कि रेगुलेटरी फीस से रिलेटेड जो हमें न्यूज देखने को मिला, उसके चलते बीएसई जैसे स्टॉक एक ही दिन में हमें उन्नीस से लेके बीस परसेंट गिरते हुए देखने को मिला था, और उसके बाद स्टॉक उसी रेंज में अपने आप को वो कंसोलिडेट कर रहे हैं। बट आज के दिन जो स्टॉक में आपको दो से लेकर तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिला दोस्तों, इसके पीछे भी एक इंपॉर्टेंट रीजन है, और ये भी रीजन सेम सेबी की साइड से है, और ये भी रीजन इस कंपनी के लिए शॉर्ट टाइम के लिए ये भी एक प्रकार के नेगेटिव रीजन है, फिर एक नेगेटिव न्यूज है। तो वो कौन सी न्यूज है, तो चलते हम देख लिया उस न्यूज के ऊपर। तो हम उस न्यूज को थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे। तो आज से दो मंथ पहले आपको पता है कि एनएसई यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने एक प्रपोजल भेजा था, किसके पास? सेबी के पास, जो हेड बॉडी है उसके पास। किससे रिलेटेड? तो मार्केट के जो टाइमिंग है उसको इंक्रीज करने से रिलेटेड, जो कि खास करके जो एफएनओ में ट्रेडिंग होते हैं दोस्तों, फ्यूचर एंड ऑप्शन में इंडेक्स लेवल पे, उस टाइमिंग को इंक्रीज करने के लिए एक प्रपोजल भेजा था कि सेबी के पास, जो हमारे बाजार नौ पंद्रह पे ओपन होते हैं और जो तीन साढ़े तीन बजे क्लोज हो जाता है, उसके बाद और एक और एक टाइम बाजार ओपन किया जाए छह पीएम से लेके नौ पीएम तक, जिसमें सिर्फ और सिर्फ एफएनओ ट्रेडिंग होगा, मतलब सिर्फ इंडेक्स लेवल पे ट्रेड होगा। और इसी के चलते एनएसई ने एक प्रपोजल भेजा सेबी के पास। बट आपको पता है इन चीजों के लिए बहुत टाइम लगता है, खास करके जो मेन जो लीडर है इसमें वो है दोस्तों ब्रोकिंग, क्योंकि ये जो एक्सचेंज है ये तो चलो ठीक है, ये तो अप्रूवल दे ही देंगे, इनको तो क्या प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना है कि बस ये रहा हमारा प्लेटफॉर्म और इसके ऊपर आप शेयर्स बाय करो, शेयर सेल करो, उसके लिए तो हम रेडी है। बट एक्चुअल में इन चीजों को सेटलमेंट करने के लिए सबसे ज्यादा जो मेन रोल प्ले करेगा वो दोस्तों ब्रोकिंग वाली कंपनी। तो सेबी तो ब्रोकिंग वाली कंपनी से पूछेंगे, तो उसी से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकलता है जो आज से दो मंथ पहले जो एनएसई ने एक प्रपोजल भेजा था सेबी के पास, तो उस प्रपोजल को सेबी ने रिटर्न कर दिया। आप देख सकते हो कि to extend F N O trading hours. अगर आपको और डिटेल जानना है तो सेम चीजें आपको देखने को मिलेगा कि nine P M to sorry six P M to nine P M तक। पर इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मतलब ऐसा उन्होंने रिटर्न क्यों किया सेबी ने, तो उसके पीछे का रीजन है दोस्तों, देख सकते हो कि due to lack of consensus among the broking community, यानी कि ब्रोकिंग जितनी भी कम्युनिटी, मतलब जितनी भी ब्रोकिंग वाली कंपनी है, तो वो अभी तक इस चीज के लिए रेडी है नहीं कि आप और एक टाइम इंक्रीज करो एफ एन ओ सेगमेंट में छह पीएम से लेके नौ पीएम तक। तो इसके पीछे का रीजन क्या, मतलब क्यों ये ब्रोकिंग वाली कंपनी अभी तक रेडी है नहीं, तो उसके पीछे का रीजन भी दोस्तों मेंशन किया। तो आप देख सकते हो कि इसमें ऐसे नहीं आप बाजार का टाइमिंग इंक्रीज कर दो तो उसके लिए सेटलमेंट भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज रहेगा। तो उसका इनका ये मानना है कि इनके चलते due to additional cost and technology requirement, तो ऑब्वियसली एडिशनल कॉस्ट भी काफी लगेगा। अगर तीन घंटे मार्केट चलेंगे तो भाई इतने करोड़ों का टर्नओवर होता है, तो इसके लिए तो एडिशनल कॉस्ट चाहिए चाहिए। दूसरा जो टेक्नोलॉजी रिक्वायरमेंट है वो अभी तक रेडी है नहीं, और इन्हीं के चलते जो अभी तक जो एनएसई का प्रपोजल है उसी के चलते सेबी ने रिटर्न कर दिया कि भाई अभी फिलहाल के लिए ये चीजें जो ब्रोकिंग वाली कंपनी है वो रेडी है नहीं, इसके लिए और भी थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है। तो ये कैसी न्यूज़ है ऑब्वियसली एनएसई के लिए, साथ ही साथ बीएसई के लिए, दोनों के लिए ये दोस्तों नेगेटिव न्यूज़ है। क्यों? क्योंकि आपको याद होगा जब ये दो मंथ पहले ये न्यूज़ आया था तब ये स्टॉक एनएसई तो बाजार में है नहीं, ये बीएसई स्टॉक कमाल के रैली दिखाते। क्यों? क्योंकि भाई और तीन घंटे अगर बाजार ओपन होता है, जितना टाइम बाजार ओपन रहेगा, चौबीस घंटा अगर मार्केट ओपन कर दो तो इनके लिए और कमाल के, चौबीस घंटे ट्रेडिंग होगा, चौबीस घंटे एफ में ट्रेड होगा और उतने ये अपना चार्जेस कमाते जाएंगे। मतलब जितने ज्यादा टाइम बाजार टाइम ओपन रहेगा उतनी ज्यादा इस एक्सचेंज वाले तो अच्छी तरह से कमाई करते रहेंगे। तो जो उम्मीद लेके स्टॉक में एक अच्छी तेजी आया था, कुछ दिन बाद शायद से सेबी अप्रूवल दे दे, ब्रोकिंग वाली कंपनी अप्रूवल दे दे, तो बाजार का टाइम और भी तीन घंटे ओपन हो जाए ताकि और भी ट्रेडिंग हो, तो ये कंपनियां और भी अच्छे खासे चार्जेस मतलब और भी अच्छे खासे कमाई कर पाए। तो फिलहाल के लिए उसमें फुल स्टॉप लगा, मतलब फिलहाल के लिए शॉर्ट टाइम के लिए वो ब्रोकिंग वाली कंपनी रेडी है नहीं, क्योंकि उसमें और भी टेक्नोलॉजी रिक्वायरमेंट है। तो ठीक है, और इसी डिसअपॉइंटिंग के चलते शॉर्ट टाइम बेसिस के हिसाब से आज के दिन स्टॉक में हमें इस प्रकार के प्रेशर देखने को मिला, ऊपर से बाजार भी अच्छे खासे नेगेटिव माहौल में। तो ऐसा नहीं कि डायरेक्टली इसको मतलब बहुत फटका लगेगा, अब ये मतलब ये कंपनी बर्बाद हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। ये शॉर्ट टाइम पे रिएक्शन था। और ये जो टाइमिंग की बात हो रही है दोस्तों कि छः से छः पी एम से लेके नौ पी एम तक बाजार ओपन होगा, डेफिनेटली होगा, टाइम लगेगा, बट अभी ब्रोकिंग वाली कंपनी रेडी है नहीं। जब उनकी टेक्नोलॉजी इस प्रकार के आ जाएंगे तो डेफिनेटली ये टाइम आपको दोबारा इस प्रकार के अनाउंसमेंट दोबारा आपको जरूर सुनने को मिल जाएगा। बट शॉर्ट टाइम बेसिस पे ये नेगेटिव न्यूज है, उसके इंपैक्ट आप स्टॉक पे देख भी पा रहे होंगे। तो अभी नेक्स्ट क्या करना चाहिए, तो नेक्स्ट की बात करें दोस्तों, तो नेक्स्ट के सवाल उन्हीं को प्रॉब्लम हो रहा है, मतलब नेक्स्ट के सवाल उन, वही पूछेंगे जिन्होंने स्टॉक को टॉप पे बाय, अदरवाइज कोई सिक्स मंथ पहले बाय किया, आज भी स्टॉक पंद्रह परसेंट गिरने के बाद भी वो थर्टी एट परसेंट के प्रॉफिट में है, एक साल में चार सौ बीस परसेंट और पांच साल में बारह सौ तेरह सौ परसेंट। हाँ, तो प्रॉब्लम तो अपने अभी अभी एंटर किया, जो प्रॉब्लम एंटर करने के बाद हर कोई देखता है, हर स्टॉक में देखता है। लेकिन आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट और खास ये रहेगा कि कंपनी के नंबर, यानी कि कल के दिन, कल के दिन कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर आएंगे। और नंबर की बात करें दोस्तों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही क्रूशियल रहने वाला है। उसके पीछे का दो रीजन है। एक तो भाई एनएसई, आप ही के कॉम्पिटिटर ने इतने कमाल के नंबर प्रेजेंट किया, पहली बार वन बिलियन के प्रॉफिट को भी बीट कर दिया, बोनस दिया, डिविडेंड दिया। चलो ये छोड़ो, प्रॉफिट में 20 परसेंट की जंप है, सेल्स में 34 परसेंट की जंप है, इतनी कमाल की ग्रोथ दिखा है। तो भाई बीएसई के ऊपर भी उसी प्रकार की उम्मीद या एक्सपेक्टेशन किया जाएगा। अगर आप उस एक्सपेक्टेशन को फुलफिल नहीं कर पाते हो तो आपने इतने प्रॉफिट बना के दिए एक साल में, पाँच साल में, दो साल में, और स्टॉक आज भी देखा जाए पंद्रह परसेंट इसके लिए कुछ भी नहीं है। स्टॉक मतलब आज भी स्टॉक नियर बाय अपने टॉप पे है। तो अगर नंबर बाजार के हिसाब से नहीं है, मान लो अच्छी इनकम दिखाते हैं बट एक्सपेंस ज़्यादा होता है, तो डेफिनेटली ये जो स्टॉक टॉप से पंद्रह परसेंट गिरा है और भी पंद्रह परसेंट आराम से गिर सकते हैं। यहाँ तक कि कुछ ब्रोकर हिसाब का ये भी मानना है कि नंबर अच्छा है तो पैंतीस सौ तक भी स्टॉक जा सकता है, अगर नंबर खराब आए तो डेफिनेटली ये स्टॉक इस लेवल से और भी 17 टू 18 परसेंट गिर सकता है इसी लेवल से। ऑलरेडी स्टॉक टॉप लेवल से 16 परसेंट डाउन है, ये स्टॉक और भी 18 परसेंट इस लेवल से गिर सकता है। और स्टॉक जो सब स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है बाईस सौ पचास, तो इस लेवल तक भी स्टॉक जा सकता है। तो देखते हैं कल के दिन बीएसई का किस प्रकार के नंबर आता है। अगर आपके पास है तब भी फोकस बना के रखो, अगर आपके पास है नहीं तब भी फोकस बना के रखो। अगर नंबर थोड़ा बहुत भी ऊंच नीच हुआ या प्रॉफिट में डिक्लाइन हुआ तो स्टॉक अगर आपको पंद्रह परसेंट डाउन है मान लो और दस परसेंट गिरावट आपको मिलता है, तो एक स्टॉक में लगाने के बारे में लॉन्ग टाइम के लिए जरूर कंसिडर कर सकते हो। तो अगर आपके पास है तो भी, अगर आपके पास नहीं है तब भी आप इन स्टॉक को कल के दिन जरूर अपना फोकस बना के रख सकते हो। दूसरे स्टॉक की बात करें तो cdsl लिमिटेड आज के दिन point half percent down, but actual में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। शुरुआत में हमें लगभग इन स्टॉक में कमाल की गैप अप हुआ था, कमाल की गैप अप के साथ एक कमाल की तेजी भी बने थे लगभग तीन साढ़े तीन परसेंट के। उसके बाद बाजार में इतने प्रेशर बना कि स्टॉक उस तेजी को सस्टेन नहीं कर पाया और फिर उसके बाद हमें इसके नेगेटिव में क्लोजिंग देखने को मिला। और उस तेजी के साथ साथ स्टॉक ने शुरुआत में अपना फिर से एक all time life time high भी अचीव किया था। ठीक है, आज गिरा है, इसका अर्थ ये नहीं कि आप स्टॉक नीचे जाने वाले, अब स्टॉक में आपको एक अच्छे परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। सो cdsl लिमिटेड की बात करें तो इसमें भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया और अगर हम उस न्यूज की बात तो डीमैट अकाउंट से रिलेटेड, सो cdsl में open record 1.09 crore demat account in एक ही क्वार्टर में एक करोड़ भी डीमैट अकाउंट हमें क्रॉस करते हुए देखने को मिला। और बाकी और डिटेल जानना एफ आई ट्वेंटी फोर के हिसाब से या अगर, या फिर अगर हम फिजिकल ईयर के हिसाब से बात करें तो कंपनी ने एक ही साल के अंदर सिर्फ और सिर्फ cdsl में 3.26 करोड़ डीमैट अकाउंट हमें ओपन होते देखने को मिला सिर्फ और सिर्फ cdsl के थ्रू। और टोटल जो cdsl के पास जो एक्टिव डीमैट अकाउंट है दोस्तों, जो कि cdsl हैंडल करता है, वो लगभग ग्यारह crore fifty six lakh. Total demat account कितने? पंद्रह साढ़े पंद्रह करोड़, उसमें से साढ़े ग्यारह करोड़ सिर्फ और सिर्फ cdsl के पास ही है। मतलब बहुत बड़ा नंबर, ये बहुत बड़े डीमैट अकाउंट आपको cdsl के पास ही आपको इनके अथॉरिटी देखने को मिल जाता है। तो ये कैसी न्यूज़ है? ऑब्वियसली जितना ज़्यादा ये डेटा इंक्रीज होगा उतनी ज़्यादा cdsl के लिए बहुत ही अच्छी बात है, उनकी इनकम और भी अच्छी तरह से आपको ग्रो करते हुए देखने को मिल जाएगा। तो cdsl की बात करें, अगर हम इस न्यूज़ की बात करें, obviously short time long time दोनों के लिए ये पॉजिटिव न्यूज़ है, जिसकी वजह से बाजार ने भी इस चीज़ को एक पॉजिटिवली रिएक्शन दिखाया था। और वैसे भी देखा जाए ये स्टॉक पिछले एक साल से एक बहुत ही कमाल के परफॉर्मेंस में है। साल भर में 115 परसेंट, पाँच पाँच साल की बात करें तो साढ़े आठ सौ परसेंट। और स्टॉक एकदम मतलब आज ही के दिन एक ऑल टाइम हाई अचीव किया, तो बाजार में प्रेशर होने के ज़्यादा सस्टेन नहीं कर पाया, ठीक है, बट आज भी 2000 के ऊपर ही है, तो जब तक 2000 के ऊपर रहेगा तो माइट भी स्टॉक में अभी एक बहुत बड़ा मूव भी आ सकता है। तो किसी के पास है बिंदास बने रह सकते हो। ये स्टॉक कुछ ही दिनों के अंदर शायद से आपको अगर बाजार में माहौल ठीक रहा तो डेफिनेटली इस बार वो 3000 के लेवल जरूर अचीव कर सकता है। तो किसी के पास है लंबी अवधि के लिए और भी लंबी अवधि के चाहो तो इसके बारे में कंसिडर कर सकते हो। आखिरी स्टॉक की बात करें तो Angel one limited. So Angel one की बात करें आज के दिन भी एक से लेकर डेढ़ परसेंट की गिरावट, पांच दिन की बात करें साढ़े सात परसेंट, महीने भर में बारह सौ बारह परसेंट और फर्स्ट जनवरी से बात करें यानी कि ये जो नए साल है 2024, सो इस कंपनी के लिए बहुत ही खराब है। एक तो 15 जनवरी के बाद जो नंबर है उसके बाद जो फटका लगा, चलो यह मान भी सकते हैं कि नंबर खराब है तो स्टॉक गिरा है, बट यहाँ पे जो गिरा है अप्रैल 15 अप्रैल के बाद जो कंपनी के नंबर है, इतने कमाल के स्ट्रॉन्ग नंबर होने के बाद भी इस प्रकार के प्रेशर होना, क्योंकि बहुत बड़े नेगेटिव, मतलब बहुत ही डिसअपॉइंटिंग लगता है कि भाई नंबर आपने इतने अच्छे दिखाए और रिएक्शन आपका इस प्रकार के इतने खराब। लेकिन ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, हम सिर्फ इतना ही कर सकते हैं कि अच्छी कंपनी जितना भी गिरे तब भी आप उसमें लॉस में भी आराम से बने रह सकते हैं। सो सीडीएस सो Angel one लिमिटेड की बात करें तो इसमें भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आए जो कि वो टेक्निकली न्यूज है। अभी आपको बताइए स्टॉक टॉप्स रफली 27 से 28% डाउन है, टॉप से लगभग 35% डाउन है, बट जिस प्रकार के मोमेंटम स्टॉक में बना है, जो चार्ट स्टॉक में बना है, शायद से गिरावट और भी फर्दर कंटिन्यू हो सकता है। और ये चीजें आपको इसके टेक्निकल में आराम से समझ में आ जाएगा। देख सकते हो कि इसने 2750 को ब्रेकआउट तो, मतलब ब्रेकडाउन तो दे ही दिया, अभी 2500 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहे हैं। तो अगर ये 2500 को हेड मतलब सस्टेन करे इस प्रकार के तो अच्छी बात है, अदरवाइज कि 2500 को ब्रेकडाउन दे दे तो सीधा इससे पहले जो 1360 तक आया था शायद से उसको भी ब्रेकआउट मतलब ब्रेकडाउन दे के इस बार 2250, जो कि इससे पहले स्टॉक आए नहीं थे, शायद से इस बार भी क्या पता अगर बाजार में इसी प्रकार के प्रेशर रहा तो इस बार 2250 तक भी स्टॉक आ सकता है। तो क्या अगर आता है तो क्या डरना चाहिए? तो बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि मैं एक चीज बहुत बार आपको बताता हूँ और हर स्टॉक में बताता हूँ, किसी भी स्टॉक में जब हर स्टॉक में कभी ना कभी गिरावट होना है, ऐसा कोई स्टॉक नहीं है जो कि गिरता नहीं है, कोई स्टॉक ज्यादा तो कोई स्टॉक कम। तो कभी भी किसी स्टॉक में अगर गिरावट होता है तो उसके पीछे का देखो कि वो गिरावट क्या वो गिरावट सीरियस है या नॉर्मल है। तो ये जो गिरावट है ये बहुत ही नॉर्मल गिरावट है, क्योंकि इस प्रकार की गिरावट स्टॉक ने इससे पहले भी मल्टीप्लाई टाइम दिखाई। एक तो यहाँ पे अक्टूबर से लेके नवंबर तक, मतलब 14 अक्टूबर से 26 नवंबर, यानी कि एक ही मंथ के अंदर स्टॉक 35% गिरा था। फिर दूसरी बार अगेन 40% गिरा था, तीसरी बार अगेन 35 से लेकर सेम यहाँ पे भी 40% गिरा था, सिर्फ विद इन कुछ ही मंथ के अंदर। तो क्या कंपनी खत्म है? तो बिल्कुल भी नहीं। फिर एक टॉप बनाया, यहाँ से भी पैसा डबल कर दिया। तो सेम दोस्तों जो यहाँ पे स्टॉक गिरा है ये तो नॉर्मल गिरावट है। जिसको भाई कंपनी अच्छी लगते हैं वो बिंदास होल्ड करेगा, जिसको कंपनी मतलब गिरावट से डर, डर लगता है उसको मैं कितना भी बोल लूँ, कोई कितना भी बोल ले, वो तब भी स्टॉक को 30-40% के लॉस में बेच देगा। और कुछ साल बाद देखोगे ये स्टॉक यहाँ से भी डबल ट्रिपल हो चुका है, तब स्टॉक को फिर 8,000 10,000 पे खरीदेंगे। तो बस इतना ही कहना चाहूँगा, कंपनी अच्छे, आप चाहो तो इसमें लॉस में भी आराम से बने रह सकते हो।